और इस वक्त आप कहीं भी भक्ति की रील लेखते हो या फिर कोई भी इंटर्टेंडमेंट की रील लेखते हो, मीम देखते हो, फेस्बुक चलाते हो, इंस्टा चलाते हो, या फिर कोई भी सोसल मिडिया प्लेटफॉर्म आप चलाते हो यहां तक कि घर पे आप अगर संसकार टीबी एस्टा टीबी भी चलाते हो जहां वक्ति से रिल्टेट कारिकरम दिखाये जाते हैं तो सभी चैनल पर मात्र एक ही जो है इस वक्त व्यक्ति ट्रेंड में है और काफी जाज चर्चे में है जी हां दोस्तो मैं किसी और की नहीं बात कर रहा हूँ स्री अनुरुद्धाचारिय घुरु जी के बारे में इनको आप सभी जानते होंगे कि अनुरुद्धाचारिय भक्ति, कृष्ण जी से जूरी बाते बताते हैं और इनका जो भी भक्ती और साधना है वो क्रिस्न और राधा के उपर है। इनका ज़्यादातर जो भासन, कथा या फिर सिक्षा दिक्षा का जो माध्याम होता है वो सूसल मीडिया के तरफ से किया जाता है। पर दोस्तों यह अनुद्धाचारे वहीं अनुद्धाचारे हैं जिनके कई सारे मीम वारल हुए और आपको मैं बताते चलू अनुद्धाचारे आज से नहीं लगवग चार-पांच साल वर्सों पहले से इन सभिकारियों से जूड़े हुए हैं। और आपको बता दूँ अनुद्धाचारे जो है वह एक-एक प्रबचन के लाखो रुप्या चार्ज करते हैं। अनुद्धाचारे की साधी हो चुकी है। कई लोग को यह लगता है कि अनुद्धाचारे का जो उम्र है वह काफी कम है। तो मैं आपको बताते चलू अनुद्धाचारे का उम्र है वह 48 यानि 48 साल है और 45 और 45 साल की बीच इंका उम्र है। इनकी जो सिख्छा दिख्छा होई है वह काफी कम होई है, इसकूलिंग जो है इनकी काफी कम होई है ना मात्र के बराबर होई है। इन्होंने जादा तर जो सिक्षा और दिक्षा का कारे किया वो वेद और ग्रंथ पढ़के किये इन्होंने राम चरित्र मानस तुलसी दास प्रेम चंद्र सभी की जो है वो किताब भी पढ़कर अपना सिक्षा दिक्षा लिया यहाँ तक कि यह भी पता जाता है कि सुदा जैसा कि मैंने आपको बताया है और इनके जो है वो दो बालक हैं और अभी काफी जाद चर्चे में हैं बालकों को लेकर क्योंकि इन्होंने एक रील में बताया था कि गाउ माता को गोबर आप खिला गोबर खाओगे गाउ माता का आप तो आपके जो है वो बच्चे यानि की संतान प्राप्ती होगी लेकिन लोग जो है उसका गलत माध्या मिकालने लगे इनका कहने का मतलब था कि यदि आप गोबर खिलाओगे और उस गोबर पचा नहीं पाती अगर आप कि गेहों को चबाने में जो है गवमाता को कशनाई होती है और पाचन जो प्रक्रिया है वो उसको नहीं पचा पाती है वहीं आप गेहों को पीस के खिलाओगे तो गवमाता जो है उसको आसानी से जो है वो पचा लेगी और पाचन प्रक्रिया जो है वच्छे से होगा लेकिन अगर गेहु खड़ा गेहु आप खिलाओगे तो गव मता उसे पचा नहीं पाती है उनका पाचन परक्रिया इतना एश्ट्रोंग नहीं है कि उसे पचा पाए और उसके बाद मल के माध्यम से यानि की गोबर जहां से आता है गोबर में ही लिप्टा हुगा आपको खड़े-खड़े गेहु के दाने मिल जाएंगे तो इनके कहने का मतलब ये था कि अगर जो महिला है वो गर्वती नहीं हो पाती है तो इसको अगर आप गेहु के दाने वहीं गेहु के दाने अगर गाव को खिला कर गाव माता को खिलाने के बाद जब उनका गोवर अपलेंगे उस गोवर में जो गिहूँ आएगा उसी गिहूँ को आप अच्छे से धो कर लगभग एक पानी दो पानी नए आठ पानी दस पानी अगर आप उसको धो देते हैं फिर उसको सुखाते हैं और अच्छे सोस को जो है वो गरम कर देखके उसको पीशवा कर और उस महिला को खिलाते हैं तो उसका गर्वासे जो है वो काफी अच्छे से प्रक्रिया करेगा इसके बाद यदि कोई भी बिमारी गर्वासे रिलेटेड होती है तो जो महिला है उसका वो गर्वासे का जो बिमारी है वो सही हो जाता है तो कई लोग को यह पूछते हैं कि क्या बाबा जी आप भी ये कारे किये हैं कि आप भी अपने पत्नी को गाय का गोबर खिला कर और गेहु खिला कर आप जो है वो अप या नहीं आई इसलिए मुझे असानिक से पुत्र और संतान की प्राप्ती हो गई दोस्तो अरुद्धाचारे के पास जो है वो अरुद्धाचारे कई भासन में आपको देख सुनते हुए कई सारे परवचन में आप उनके सुनेंगे वो बोलते हैं कि संसार का मुहमाया से गाड़ी पे घुमते हैं अरुद्धाचारे के पास अभी लेटेस्ट गाड़ी जो है वो आप देख सकते हैं यह है अरुद्धाचारे अभी जो है काफिया फेमस है एंडी टीवी रिपब्लिक भारत कई सारे पोड़कास्ट में को बुला जा रहा है साथी साथ परस्ट को जो है वो सुनने के बाद उनके समस्याओ को सुनने के बाद उनका समस्या का हल करते हैं और इनी समस्याओ और परस्ट के बीच से जो है मीम बनते हैं कई लोग जो है वो बोल देते हैं जैसे कि एक बच्चे का मीम वायरा लुगा था कि मेरे चर्णों में गुरु को खरीद के लाया है और साधी किया है पचासी हजार में तो गुरु जी बोलते हैं कि क्या इसे महंगी वाली नहीं थी क्या देर लाख वाली तो ऐसे इसे नटखटपन के कारण और ऐसे इसे चीजों के कारण इनका हासे भी उड़ाया दाता है लेकिन हासे के पीछे कई सारे जो है वो फैक्टर काम करते हैं और गुरु जी दिन पर दिन जो है अपने संपती जो है सयोग रहे हैं गुरु जी के पास संपती की बात करें तो दो क्रोर से उपर की संपती है और गुरु जी का जो अधिकतम जो संपती है वो परबचन से आता है और ज्यादा तर जो खर् उसके बाद ब्रिधा अस्रम है और इलाज वेगरा क्या भी खर्चा उठाते हैं गुरुजी और ये किसी को भी नहीं बोलते थी कि आप मुझे दक्षिना दो या फिर आप मुझे जो है वो इस प्रकार से सहता करो उस प्रकार से सहता करो इनके भग थी इतनी जादा है कि खु अरुधाचारे का जो उम्र है वो 45 साल से उपर है और अरुधाचारे का जो है साधी लगभग 35 साल के तीस साल के उम्रे हो चुका था अरुधाचारे का जो साधी है वो इन्होंने अरेंज मारे चीया था यानि कि जो इका विवाह है वो इनके माता-पिता के समती से हुआ औ और इनका मानना है कि औरत जो है वो साड़ी ही पहन के रहे गुंगट में रहे तो अच्छी रती है औरत को हमेशा सांत रहना चाहिए पती को उल्टा जबाब नहीं देना चाहिए यहां तक कि एक रील भी वैरल हो रहा था जिसमें रजाचारे ने बोला था कि एक औरत आई थ रहले पर होता है। आप फिर बोलते है एक काम करों झाल को मंजन को यह बताते हैं झिक आप एक उंगली टाओ और अपने मुण पर रखो यानि कि जब भी ऋड़ाई हो तो आप सांत रहो यानि की औरतों को दब कर रहना चाहिए इनका ये मानना हैं १ाय दिन जो दुसकर्म हो रहे हैं लड़कियों के साथ उसमें कहीं न कहीं जो है लड़कियों कहीं दोस है क्योंकि इनका मानना है कि छोटे कपड़े पहनने से जो है वो दुसकर्म होते हैं और ये भी कहते हैं कि यदि सामने से कोई औरत जारी है और कोई साड़ी में है और कोई छोटे कपड़े पने है तो पुर्स जो है या फिर मर्ड जो है या लड़के जो है उसका पहला नजर जो है वो छोटे कपड़े पे जाता है तो इनी सब कारणों के कारण जो अनुरुदाचारे हैं काफी ज़्यदा पॉपुलर है आपको कैसा ये लगा वीडियो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा और क्या आप भी अनुरुदाचारे को फॉलो करते हैं फॉलो से याद आया अनुरुदाचारे के यूटूब चैनल पे पांच लाग सूपर सस्क्राइबर है और अनुरुदाचारे यूटूब से लगबग हर महीने नहीं भी तो बीस लाग रुपे कमाते हैं और इनका टोटल संपत्ती जो है वो दो क्रोर है सलीना यह था पूरा वीडियो आयो वीडियो अच्छा लगा वीडियो अच्छा लगा थुरा भी तो वीडियो को लाइक कर देजिएगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिएगा तब तक के लिए जाहीं दोस्तों मिलते हैं ऐसे किसी नए और इंट्रेस्टिंग वीडियो में और कमेट करना बिलकुल ना भूलें